जय हिंद। आज हम लोग भौतिकी के अंतर्गत एक टॉपिक आवेश के quantikaran की चर्चा करेंगे और हम जानेंगे कि आवेश का quantikaran क्या है, आवेश का quantikaran क्यों होता है। तो इन सारे तथ्यों पर हम चर्चा करेंगे। और सबसे पहले हम जानेंगे कि आवेश के quantikaran के लिए क्या प्रक्रिया होती है। तो आवेश का स्थानांतरण होता है कि आवेश का स्थानांतरण जब एक वस्तु से दूसरी वस्तु पर होता है तो यह इलेक्ट्रॉन के पूर्ण गुणन के रूप में होता है। यह प्रक्रिया हमेशा इलेक्ट्रॉन के पूर्ण गुणन के रूप में होता है, अर्थात स्थानांतरित आवेश, जो आवेश एक वस्तु से दूसरी वस्तु पर जाता है वह इलेक्ट्रॉन के पूर्ण गुणज के रूप में होता है। वो चाहे एक इलेक्ट्रॉन के रूप में हो, एक इलेक्ट्रॉन के रूप में हो, दो इलेक्ट्रॉन के रूप में हो, तीन इलेक्ट्रॉन के रूप में हो, चार, तो इस तरीके से आवेश का स्थानांतरण होता है, लेकिन इलेक्ट्रॉन के पूर्ण गुणज के रूप में होता है। तो जब आवेश का स्थानांतरण होता है तो उसके बाद हम एक दूसरे तथ्य जिसकी चर्चा करेंगे, जिसे हम किसी भौतिक राशि का क्वांटम कहेंगे कि भौ-, किसी भौतिक राशि का क्वांटम क्या है, अर्थात क्वांटम शब्द का क्या तात्पर्य है कि आवेश का वह न्यूनतम मान जिसका आदान प्रदान प्रक्रिया में उपयोग किया जाता है। कि आवेश का एक ऐसा न्यूनतम मान जिसका हम एक वस्तु से दूसरे वस्तु में स्थानांतरण के समय, आदान प्रदान की प्रक्रिया के समय उपयोग करते हैं, उस आवेश के मान को ही हम उस भौतिक राशि का क्या बोल देते हैं, क्वांटम कहते हैं, तथा इस प्रक्रिया को quantikaran कहते हैं। और इसी प्रक्रिया को या आवेश के न्यूनतम मान के एक वस्तु से दूसरी वस्तु पर जाने की प्रक्रिया क्या कहलाती है, quantikaran. अब हम देखते हैं कि आवेश का स्थानांतरण किस प्रकार होता है। यदि सबसे पहले क्या हम आवेश के स्थानांतरण को किसी भौतिक राशि में होते देख सकते हैं, तो सारी भौतिक राशियों में नहीं देख सकते हैं। कुछ ऐसी भौतिक राशियां हमारी प्रकृति में मौजूद रहती हैं जिन, जिन वस्तुओं को आपस में घर्षण करने पर हम उन वस्तुओं, एक वस्तु से दूसरी वस्तु पर आवेश को जाते देखेंगे, यानी एक आदान करेगा तो दूसरा प्रदान करेगा। तो इस प्रक्रिया के लिए यदि हम एक कांच की छड़ ले लें, और एक रेशम का कपड़ा ले लें। अब ये कांच की छड़ से और रे, कांच की छड़ से रेशम के कपड़े को घर्षण कर दें। तो इस प्रक्रिया में क्या होता है, आवेश अर्थात इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान होता है और इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान पूर्ण गुणज के रूप में होता है, अर्थात एक इलेक्ट्रॉन जा सकता है, दो इलेक्ट्रॉन जा सकता है, तीन इलेक्ट्रॉन जा सकता है। इस घर्षण की प्रक्रिया में आवेश का स्थानांतरण होता है। कांच की छड़ से कुछ इलेक्ट्रॉन निकलकर रेशम के कपड़े पर आ जाते हैं। तो यहाँ क्या हो रहा है, कांच की छड़ से कांच की छड़ इलेक्ट्रॉन को प्रदान कर रहा है, ये इलेक्ट्रॉन दे रहा है और रेशम के कपड़े पर इलेक्ट्रॉन आ रहा है। तो इस प्रक्रिया में अब कांच की छड़ के द्वारा इलेक्ट्रॉन त्याग किया गया और रेशम के कपड़े पर इलेक्ट्रॉन ग्रहित किया गया। तो बोला जाता है कि आवेश का वह न्यूनतम मान जिसका आदान प्रदान प्रक्रिया में उपयोग किया जा सकता है। तो आदान प्रदान की प्रक्रिया में हम लोग ज्यादा से ज्यादा जितने इलेक्ट्रॉन को आदान या प्रदान कर सकते हैं, लेकिन कम से कम कितने इलेक्ट्रॉन को, एक इलेक्ट्रॉन को हम क्या कर सकते हैं, त्याग और ग्रहण की प्रक्रिया में शामिल कर सकते हैं, उससे कम यानी एक इलेक्ट्रॉन, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का आवेश के आदान प्रदान की प्रक्रिया में इलेक्ट्रॉन भिन्न रूप में नहीं हो सकता है, वह हमेशा पूर्ण गुणज के रूप में ही होगा। तो क्या होता है कि यही यहां क्या हो रहा है, ये भौतिक राशि, ये दोनों भौतिक राशि थे, कांच की छड़, कांच की छड़ और रेशम का कपड़ा। कांच की छड़ और रेशम का कपड़ा इलेक्ट्रॉन के आदान प्रदान की प्रक्रिया कर रहे हैं और इसमें इलेक्ट्रॉन कांच की छड़ से स्थानांतरित होकर रेशम के कपड़े पर आ रहा है। तो ये दोनों कांच की छड़ और रेशम का कपड़ा क्या है, भौतिक राशि है।
अब ये दोनों भौतिक राशियां क्या कम से कम एक इलेक्ट्रॉन का त्याग करेंगे? कांच का छड़ कम से कम एक इलेक्ट्रॉन को त्याग कर सकता है और रेशम का कपड़ा एक इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर सकता है, जबकि यह प्रक्रिया, इस प्रक्रिया में अधिक इलेक्ट्रॉन जा सकते हैं और रेशम का कपड़ा उन अधिक इलेक्ट्रॉनों को, दो इलेक्ट्रॉन, तीन इलेक्ट्रॉन, चार इलेक्ट्रॉन्स, जितने इलेक्ट्रॉन्स कांच की छड़ से निकलेंगे वो रेशम के कपड़े पर जाएंगे, लेकिन कम से कम एक इलेक्ट्रॉन ही, यदि कम की बात करें तो एक इलेक्ट्रॉन ही निकलकर रेशम के कपड़े पर जा सकता है। एक इलेक्ट्रॉन से कम इलेक्ट्रॉन कांच की छड़ से निकलकर रेशम के कपड़े पर नहीं जा सकता है। तो आवेश के इसी मान को क्या बोल देते हैं? क्वांटम। यदि यहां से एक इलेक्ट्रॉन निकलकर रेशम के कपड़े पर एक इलेक्ट्रॉन के रूप में आया तो यह इलेक्ट्रॉन का न्यूनतम मान है और यही भौतिक राशि का क्या कहलाएगा? क्वांटम। अब हम इसके बाद बात करते हैं कि आवेश का स्थानांतरण इलेक्ट्रॉन के गुणज के रूप में होता है तथा न्यूनतम मान वन इलेक्ट्रॉन होता है और यही वन इलेक्ट्रॉन आवेश का क्या कहलाता है? क्वांटम कहलाता है। फिर किसी वस्तु से दूसरी वस्तु पर एक इलेक्ट्रॉन का ही न्यूनतम स्थानांतरण हो सकता है कि किसी वस्तु से दूसरी वस्तु पर कितना, केवल और केवल एक, कम से कम एक, केवल और केवल एक नहीं बोल सकते, कम से कम एक इलेक्ट्रॉन का ही न्यूनतम स्थानांतरण हो सकता है। इसी गुण को आवेश का quantikaran नियम बोलते हैं कि किसी वस्तु से दूसरी वस्तु पर कम से कम कितने इलेक्ट्रॉन का, एक इलेक्ट्रॉन का ही स्थानांतरण हो सकता है। और इसी गुण को, एक इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण के गुण को ही हम लोग आवेश का quantikaran नियम बोलते हैं कि ये जो रूल्स है इसी को यदि एक वस्तु से दूसरी वस्तु पर कम से कम एक इलेक्ट्रॉन स्थानांतरित हो, इस प्रक्रिया को आवेश के, आवेश के quantikaran, आवेश के quantikaran का नियम कहते हैं। आवेश के quantikaran का नियम कहते हैं। अब बोला जाता है कि स्थानांतरित आवेश को को हम व्यंजक के रूप में, सूत्र के रूप में स्थापित कर सकते हैं। तो स्थानांतरित आवेश को एक वस्तु से दूसरी वस्तु पर स्थानांतरित आवेश को Q equal to plus minus N E के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। Q equal to plus minus N E, जहां n का वैल्यू क्या हो सकता है, वन टू थ्री और थ्री फोर आदि, अर्थात पूर्णांक संख्या के रूप में इसके मान को ले सकते हैं। ये आवेश धनात्मक और ऋणात्मक दोनों स्थिति को व्यक्त करता है, इसलिए Q इक्वल टू हम लोग क्या लिख, लिख लेते हैं formula plus minus N E। अब E का वैल्यू, E अर्थात एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश का मान, एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश का मान 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb होता है। कि एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश का मान 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb के बराबर मापा गया है। ये इस आवेश के मान को निर्धारित किया गया है मिलिकन साहब के तेल बिंदु प्रमेय से। मिलिकन साहब के तेल बिंदु प्रयोग से एक इलेक्ट्रॉन के आवेश को निर्धारित किया गया है कि एक इलेक्ट्रॉन पर 1.6 point six into ten to the power minus उन्नीस कूलम आवेश मौजूद रहता है। और न्यूनतम संभव स्थानांतरण आवेश कि एक वस्तु से दूसरी वस्तु पर न्यूनतम संभव स्थानांतरण आवेश एक इलेक्ट्रॉन के रूप में हो सकता है और उसका वैल्यू 1.6 point six into ten to the power minus उन्नीस कूलम होगा। इसके और आगे की जानकारी हम दूसरे video में आप लोगों के लिए प्रस्तुत करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद।